नमस्कार दोस्तों, sarkari bharti में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं मैथ टॉपिक्स जो पूछे जाते हैं आर ओ ARO में, उनको लेके आया हूँ। ओके, तो बहुत लोगों को मैथ में प्रॉब्लम होती है, बहुत लोगों को रीजनिंग में प्रॉब्लम होती है, और सबसे बड़ी चीज़ कि जो allahabad high court का आर ओ ARO वाला जो वैकेंसी है उसमें आर ओ के लिए रीजनिंग एंड सॉरी ARO के लिए है मैथ और ARO के लिए रीजनिंग, ठीक है, इस पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। और इन दोनों को ही आप जो है देखें, ARO वाले जो है सिर्फ मैथ पे ना लगे रहें, रीजनिंग पे भी ध्यान दें, और ARO वाले रीजनिंग पे ना रहें, मैथ पे भी ध्यान दें, ठीक है। हो सकता है कि दोनों मिक्स करके दे दे, बट हाँ क्लियरली नोटिफिकेशन में आप देख सकते हो वहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, एक पे एप्टीट्यूड जनरल, एक पे इंटेलिजेंस जनरल दिया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ें मैं आपको एक पीपीटी के माध्यम से समझाने वाला हूँ कि आरओ के लिए क्या-क्या टॉपिक्स, मैथ्स से क्या-क्या टॉपिक्स से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं और ARO से रिलेटेड क्या-क्या टॉपिक्स मैथ्स से रिलेटेड पूछे जाते हैं। तो चलिए, ये <clears throat> पावर पॉइंट मैंने बनाया हुआ है, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके आप लोगों को समझाता हूँ। ये है रिव्यू ऑफिसर के लिए, बहुत बड़ा दिख रहा है आपको, कुछ बड़ा है नहीं अगर अच्छे से मेहनत करोगे तो। हालांकि मैथ में बहुत ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम होती है, मैक्स टू मैक्स, चाहे हर किसी के मुंह से आप सुन सकते हो कि यार थोड़ा सा मेरा मैथ बड़ा कमज़ोर है, है ना। लेकिन हाँ, आपको सारे विषय, विषय जितने भी हैं सबको एक साथ लेके चलना पड़ेगा, तभी आप जो है किसी भी एग्ज़ाम में क्वालिफाई हो सकते हैं। तो चलिए हम रिव्यू ऑफिसर की मैं बात करता हूँ और इसमें देखते हैं कि जो है मैथ्स से रिलेटेड क्या-क्या प्रश्न पूछे जाते हैं। मैंने टॉपिक वाइज बना रखा है, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो देखिए, मैं इतना नॉर्मल मैं सिर्फ एक बार बता दूंगा, छोटा सा ओवरव्यू देके आप खुद समझिएगा और खुद अच्छे से जो है इसको नोट कर लीजिए। नोट करने के बाद इस जो है इसकी तैयारी करें आप, ठीक है। मान के चले मैं जितनी भी चीज़ें बता, आप देख सकते हो पीपीटी ही बना रहा हूँ, कोई पीडीएफ नहीं है कहीं से डाउनलोड करके सारी चीज़ें मैंने मैन्युअली यहाँ पे मेंशन किया हुआ है सारी चीज़ों को, ठीक है। तो जो भी है मेरे, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, पेपर को एनालाइज करके ये सारी चीज़ें बनाया गया है, ठीक है। जितने भी ईयर्स के पेपर हैं 2016 से लेके अब तक के, जो कंटिन्यूसली चल, चलता आ रहा है टॉपिक्स, उनको जो है यहाँ पे लिया गया है, ठीक है। चलिए यहाँ पे एलिगेशन एंड मिक्सचर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। अब देखिए इतना मैं आपको पूरा मैथ्स तो नहीं पढ़ाऊंगा, बट ओवरव्यू छोटा छोटा सा दे सकता हूँ। एलिगेशन एंड मिक्सचर माने कोई ऐसी चीज़ है जो मतलब एक तरह से बिक नहीं रही है, दोनों को मिक्स करके एक साथ बेचना, है ना, जो भी इंटरेस्ट लगा के बेचना, क्या बेनिफिट पाना, ये वाली बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये भी एलिगेशन ऑफ मिक्सचर जो है आप पढ़िए, मैं स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें देखता हूँ, सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, है ना। मैं किसी एक को स्पेसिफिक नहीं बोल रहा हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एरिया देख लीजिएगा, एवरेज निकालना आपको आता ही होगा नॉर्मल, तो एवरेज देख लीजिएगा। बोट से बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं, जो नाव होती है बोट्स एंड स्ट्रीम से, ठीक है। कैलेंडर से पूछे जाते हैं, जैसे आज ये दिन है, आज से दस साल बाद कौन सा दिन पड़ेगा, है ना। एज से रिलेटेड प्रश्न पूछे जा स-, जा सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सारी चीज़ें होती हैं और बहुत ये एक तरह से थोड़ा सा ट्रिक भी यूज होता है कैलेंडर में भी, ठीक है। तो इसको भी देख लीजिएगा। चैन रूल्स हो गए, क्लॉक्स हो गए, कंपाउंड इंटरेस्ट हो गए, डेसिमल फ्रैक्शंस हो गए, ठीक है। एलसीएम जो है एचसीएम, ये चीज़ें तो नॉर्मल आपको आता ही होगा। हालांकि मैं आसानी से कह नहीं सकता, बाकी लोगों को तो मैं अगर देखूं, कुछ लोगों से ऐसी बात हुई है तो उनको तो एवरेज भी निकालने नहीं आता, हालांकि परसेंट भी निकालने उनको नहीं आता, ठीक है। तो कुछ कहा नहीं जा सकता मैथ में कहाँ तक लोगों की पकड़ है। हाँ, तैयारी करें अच्छे से, सब कुछ सही होगा। अच्छा, नेक्स्ट हमारा है हाइट्स एंड डिस्टेंस, ठीक है। और उसके बाद है ऑपरेशंस ऑन, ऑन नंबर्स, फिर उसके बाद है पार्टनरशिप, परसेंटेज। लास्ट में देख रहे हो आप, लास्ट में यहाँ पे आप देख रहे होगे, यहाँ पे परसेंटेज है। परसेंटेज भी आपको निकालना आना चाहिए, किसी भी चीज़ का परसेंटेज आपसे पूछ सकता है, ठीक है। कोई बड़ा बड़ा देखिए, अब, अब मैं आपको डराई दूं कि ये बहुत हार्ड है यार, हो ही नहीं पाएगा, तो फिर इससे कोई मतलब हो, होगा नहीं, ठीक है। और जो है कोई भी चीज़ हार्ड नहीं होता, बस एक बार कॉन्सेप्ट को अगर आप समझ लेते हो तो सारी चीज़ों को जो है फटाफट फटाफट करने लगते हो, चाहे वो फार्मूला के थ्रू करो, चाहे एक ट्रिक के थ्रू करो, ठीक है। तो कुछ भी चीज़ हार्ड नहीं होता, ये मैं मान के चलता हूँ और आपको भी मानना पड़ेगा, कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अच्छा, तो उसके बाद नेक्स्ट हमारा आ गया पाइप्स एंड किस्टर्न्स वाला जो है प्रश्न भी पूछता है। आ, मैंने देखा है मैक्सिमम जो है पेपर में पूछा हुआ था। प्रॉब्लम ऑन एज, जैसे एज वाली अभी मैंने बात किया था, यहाँ पे कैलेंडर में भी, कैलेंडर में भी एज पूछ सकता है और वो उससे रिलेटेड कि आज आ, मतलब पिता अपने पुत्र से कितना साल बड़ा है, तीन साल बाद, दस साल बाद कितना उसकी एज हो जाएगी, इस टाइप का प्रश्न पूछता है। तो एज रिलेटेड भी प्रश्न इस टाइप का प्रश्न पूछेगा। Okay, problems on numbers, problems on trends, profit and loss, ठीक है। ये चीज़ें तो आप बहुत फेमस होती है, शायद आप लोगों को पता ही है सारी चीज़ें जो है ट्रेन के बारे में जो होता है, प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में होता है, प्रॉब्लम एंड नंबर्स के बारे में होता है, तो ये सारी चीज़ें जो है आप लोगों को पता ही होगा। अगर नहीं पता है तो देखिए मैं, मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट और कर रहा हूँ। देखिए ये कर रहा हूँ कि जिन लोगों का मैथ बिल्कुल भी नहीं आता, जिन लोगों को बिल्कुल भी मैथ नहीं आता, ये चीज़ें नोट कर लीजिए। नोट करने के बाद यूट्यूब पे यही चीज़ें, यही जो है टाइटल पे डालिए, यही टाइटल डालिए और देखिए पचास टू वीडियोज़ मिल जाएंगे। बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ भी हैं, ठीक है। मैंने कुछ वीडियोज़ भी देखे हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ भी हैं और उसको आप देखिए, प्रैक्टिस कीजिए, आराम से आ जाएगा मैथ। मेरा दोस्त जो है, जो है मैथ से कोई भी चीज़ें अपने आप वो कर नहीं पाता था सारी चीज़ें, अब अच्छी तरीके से चलो ठीक ठाक मैथ हो गया है, कर लेता है बढ़िया से, ठीक है, सारी यूट्यूब के बदौलत, ठीक है। अब आज के टाइम में तो यूट्यूब पे सब कुछ अवेलेबल है, ठीक है। तो चलिए, और नेक्स्ट हमारा हो गया सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। आप रेशियो एंड रेशियो एंड प्रोपोर्शन से प्रश्न पूछा जाएगा। सेट, ये नेक्स्ट मैंने कर दिया, मैं बैक कर देता हूँ, आपको दिखाता हूँ, ठीक है। और उसके बाद सिंपल इंटरेस्ट, फिर उसके बाद सिंप्लीफिकेशन, उसके बाद stock and shares, time and distance, time and work, true discount, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप अगर आप तैयार करते हो तो मैथ में परफेक्ट बन सकते हो किसी भी एग्जाम में, चाहे वो A C R O A R O का हो, चाहे यूपी, यूपी में, में कोई भी एग्ज़ाम हो, यूपी हो यूपी से बाहर भी हो, कोई भी एग्ज़ाम हुआ, सब इसी से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाएंगे। यही सब्जेक्ट होता है मैक्सिमम लोगों का, ठीक है। तो इन सब की एक बार तैयारी करोगे सब में काम आने वाला है, ठीक है। तो अच्छे से तैयारी करिए। H C R, review officer में यही सारी चीज़ें प्रश्न पूछने वाला है। चलिए नेक्स्ट हम दिखाते हैं असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर में। देखिए बहुत ही मज़ा है, इसमें सिर्फ रीजनिंग मैंने मेंशन किया है और रीजनिंग ही पूछता है, ओके। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आता है डाटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है, उसके बाद ब्लड रिलेशंस और syllogism, code, coding, decoding, direction, non verbal series, clock and calendars and numbers and ranking, ठीक है। मैं पढ़ता चला जा रहा हूँ, ठीक है, थोड़ा सा मैं समझा ही देता हूँ आपको, ठीक है। और जैसे आपको सिंपल डेटा इंटरप्रिटेशन आपको पढ़ना है तो जैसे एक होता है ना कि सर्कल टाइप का आपको मिल जाता है। अभी अभी पीटी वाले एग्जाम में आपने देखा होगा कि जो ग्राफ बन के आता है, है ना, तो ग्राफ हो गया है ना, सर्कल बन के आ गया, 390 डिग्री में कितने जो है प्रश्न पूछे जाएंगे इस टाइप के कि कितने ए हैं कितने बी हैं इस टाइप के, या फिर टीचर्स कितने हैं इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो गोला वाइज काम है, 390 डिग्रीज में ये, ये चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। डेटा इंटरप्रिटेशन, फिर ब्लड रिलेशन, ठीक है, सेलुलिज्म, फिर जो है ब्लड रिलेशन में जैसे वही है कि वो आपके ताऊ के नाना के नानी के लड़के हैं तो ये इनके क्या लगेंगे, ठीक है, ठीक है। सेलुलिज्म हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग ये तो ये इसका रामबाण इलाज सिर्फ एक ही है, ठीक है। रीजनिंग में वो ए से लेके जेड तक आपको नंबर पता होना चाहिए, ठीक है, नंबर्स पता होना चाहिए, इससे प्रश्न जो है याद होना चाहिए, या फिर अगर आप एग्जाम के टाइम लिख के भी कर लोगे कि कितने लोगों को याद याद नहीं हो पाता, तो लिख के भी अगर आप कर लेते हो तो ये कोडिंग डिकोडिंग वाला प्रश्न आपसे बिल्कुल नहीं छूटता। और डायरेक्शन वाली मैं बात करूँ, जैसे ए ए है पूरब की दिशा में पाँच किलोमीटर की आगे गया और फिर दाईं तरफ मुड़ के तीन किलोमीटर दिशा में गया, फिर वो पूरब से पश्चिम की दिशा में कितना किलोमीटर दूर है, इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं डायरेक्शंस में, ठीक है। तो चलिए ये चीज़ें थोड़ा सा मैं बताऊंगा, थोड़ा बड़ी वीडियोस बनी जाए बन जाएगी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये टॉपिक्स हैं, इन सब चीज़ों की तैयारी करिए, ठीक है। जैसे नॉन वर्बल सीरीज़ हो गया, क्लॉक एंड कैलेंडर हो गया, नंबर रैंकिंग हो गया, डिसीजन मेकिंग हो गया, ये थोड़ा सा थॉट वाइज है, ठीक है, दिमाग लगाना पड़ता है इसमें डिसीजन मेकिंग में, ठीक है। एनालॉग लॉग हो गया, स्टेटमेंट आर्गुमेंट्स हो गया, अर्थमेटिकल रीजनिंग हो गया, अल्फ़ाबेट सीरीज़ हो गया, ठीक है। जैसे अल्फ़ाबेट सीरीज नॉर्मल एक मैं समझा ही देता हूँ, जैसे ए ए के बाद जो है ब्लिंक रहता है, मतलब फिल इन द ब्लैंक्स वाला टाइप का रहता है ना, ब्लिंक ब्लिंक फिर बी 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 फिर सी सी सी। तो अल्फ़ाबेट सीरीज, इसको सीरीज वाइज में बनाना होता है, कोई भी चीज़ को सीरीज वाइज में बनाना, जैसे ए ए हो तो अगला बी बी हो तो तीसरा सी सी हो, इस टाइप का एग्जाम्पल मैंने बताया, ठीक है। बहुत मस्त है अल्फ़ाबेट सीरीज़। आपको ये चीज़ें तो अगर मैं आप अगर एक हफ्ते प्रैक्टिस करोगे, सच बता रहा हूँ, बहुत ही ये ये बहुत ही ट्रिक का, सारी चीज़ें ट्रिक का काम यूज़ होने वाला है, ठीक है। तो एक हफ, एक हफ्ते के अंदर ये जो असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर वाले हैं, जितने कैंडिडेट फटाफट कर लेंगे, ठीक है। थोड़ा सा हार्ड होगा आर ओ वालों के लिए, जो रिव्यू ऑफिसर हैं उसमें थोड़ा मैथ का यूज होगा और बहुत दिमाग लगाने की यूज़ होगा। ये आराम से कर सकते हो आप। पूरे नंबर जो है पंद्रह पंद्रह से बीस नंबर के करीब आने वाला है आपका जो है मैथ का नंबर जो है प्रश्न, और अगर आप इस इसको पूरा अच्छे से कर लेते हो तो आराम से पा सकते हो पंद्रह नंबर, ठीक है। अच्छा, फिर सीटिंग अरेंजमेंट है ना, सीटिंग अरेंजमेंट बहुत ही गजब का जो है वो तो आप एक घंटे के अंदर सीख सीख लोगे, बहुत ही बढ़िया है। फिर पजल्स है, पजल्स इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इसको भी आप सीख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें थी इस sorry Allahabad high court R O R O में जो पूछे जाने वाले मैथ से प्रश्न थे, मैथ और रीजनिंग से, उनके बारे में मैंने डिस्कस किया आपके सामने, और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर कुछ समझ में ना आया हो तो आप मुझे कमेंट करके मुझसे कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं। और जो लोग इलाहाबाद की तैयारी कर रहे हैं और इसी से जुड़ी जो है वीडियोज़ पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में।